हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल logicpathshala में। आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे Monthly Current Affairs का सेकंड पार्ट, जिसमें हम पूरे महीने की इंटरनेशनल सॉरी National और जो Banking News है इन्हें कवर करेंगे। तो फरवरी के महीने में हमने जितनी भी National न्यूज़ पढ़ी है, जो भी फाइनेंस से रिलेटेड न्यूज़ पढ़ी है, उन सभी को आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। अगर आपने इससे पहला पार्ट नहीं देखा हो, क्योंकि उसमें हमने इंटरनेशनल और स्पोर्ट्स न्यूज़ ऑलरेडी कवर कर ली है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी अगर आप किसी और भी मंथ की Current Affairs देखना चाहते हैं तो Monthly Current Affairs की एक playlist है अलग से बनी हुई चैनल पर, वहाँ पर आपको हर एक महीने की Monthly Current Affairs की वीडियो मिल जाएगी। तो चलिए आज के भी इस इंपॉर्टेंट सेशन की शुरुआत करते हैं। इसका जो पीडीएफ होगा वो आप लोगों को जब कंप्लीट Monthly PDF, Monthly जो वीडियोस है कंप्लीट हो जाएंगे तो आपको पीडीएफ मिल जाएगा, एक ही पीडीएफ मिल जाएगा सभी का। पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। तो देखिए पहले क्वेश्चन में है which company partnered with FICCI to grant support to five lakh women lead lead small businesses in India. यानी भारत में पाँच लाख महिलाओं के नेतृत्व वाली जो छोटे बिजनेस हैं उनको सहायता प्रदान करने के लिए किस कंपनी ने फिक्की के साथ में भागीदारी की है? कंपनी का नाम क्या है? मेटा। अच्छा, मेटा जो नाम है ना, ये फेसबुक का ही नया नाम है। ये आपको पता होगा कि फेसबुक कंपनी ने अपना नाम चेंज किया था। तो ये जो पार्टनरशिप है इसमें एक प्रोग्राम था hashtag she means business programme, इसके तहत इस पार्टनरशिप को एग्जीक्यूट किया गया है और इसमें, अ, वुमेन एंटरप्रेन्योर्स जो है उनको एक सपोर्टिव इकोसिस्टम, अ, प्रोवाइड करने के लिए, डेवलप करने के लिए ये जो है वो जॉइंटली पार्टनरशिप करी गई है। फिक्की की बात करते हैं तो देखिए इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, इसके सेक्रेटरी जनरल हैं दिलीप चिनॉय और प्रेसिडेंट हैं संजीव मेहता। अगला क्वेश्चन है which of the following companies has acquired five percent stake in power exchange in India. Question में हमें बताना है फ्रेंड कि इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने भारत के पावर एक्सचेंज में पाँच प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है। कंपनी का नाम है एनटीपीसी विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड। फ्रेंड बात करते हैं देखो यहाँ पे पीएक्सएलआई की, और जो ये इंडियन, अ, एनर्जी एक्सचेंज है ना, ये हमारी कंट्री के दो पावर एक्सचेंजेस हैं। ओके, और इसका इनमें से जो देखिए यहाँ पे हमने जो बात करी एनटीपीसी विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड की, तो एनटीपीसी के द्वारा ही इसे दो हज़ार दो में फॉर्म किया गया था। ये एक सब्सिडरी है, यानी कह लीजिए सहायक कंपनी के रूप में काम करता है। ओके, तो याद रखिएगा पाँच परसेंट का जो हिस्सेदारी है इसका अधिग्रहण किया गया। अगला क्वेश्चन है who has addressed thirtieth National Commission for Women Foundation Day programme. Answer है नरेंद्र मोदी जी। तो बेन नरेंद्र मोदी ने अभी तीसवां जो राष्ट्रीय महिला आयोग का स्थापना दिवस था उस पर एक कार्यक्रम हुआ, उस कार्यक्रम को नरेंद्र मोदी जी ने संबोधित किया। ये जो इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था अलग-अलग फील्ड में वुमेन्स की क्या अचीवमेंट है उसको सेलिब्रेट करने के लिए ये जश्न मनाया गया और इसकी एक थीम भी रखी गई, she the change maker. बात करें अगर हम यहाँ पे National commission for women की, तो इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बयानवे को इसकी इसकी स्थापना की गई थी national commission for women act 1990 के तहत। तो यहाँ पे आपको नरेंद्र मोदी जी का नाम ध्यान रखना है। इसके बाद है जो सेहत सेहत की फुल फॉर्म होती है services e health assistance and tele consultation. हाल ही में इसे किसने लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। अच्छा, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस किसके पास है? तो याद याद रखिएगा मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है राजनाथ सिंह जी के पास में, और इनके द्वारा ही सेहत को लॉन्च किया गया है। इसका क्या मतलब है, देखिए जो आर्म्ड फोर्स पर्सनल है या उनकी जो फैमिलीज़ हैं उनके परिवारों को एक तरीके से medical tele consultation service provide करना इस इनिशिएटिव का मेन उद्देश्य है। अगला है how many new generations Vande Bharat trains will be brought in the period of next three year. देखिए अभी जो बजट आया था उसमें इसके बारे में बताया गया कि अगले तीन सालों में टोटल 400 वंदे भारत ट्रेन जो हैं इनको लाया जाएगा। तो वैसे तो आपको देखिए पूरी की पूरी अलग से एक वीडियो प्रोवाइड कर दी थी बजट के ऊपर, क्योंकि यहाँ से डेफिनेटली आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन बनने के चांसेस पूरे पूरे हैं। अगला है which of the following city has become the startup capital of India as per the economic survey 21-22। इस टाइम पे जो स्टार्टअप कैपिटल है इंडिया की वो कौन सी है? राइट आंसर हो जाएगा देखिए दिल्ली। तो दिल्ली ने बेंगलोर को रिप्लेस किया है। पहले जो स्टार्टअप कैपिटल थी वो थी बेंगलोर, बट अब दिल्ली ने रिप्लेस कर दिया है बेंगलोर को और बन गई है startup capital of India. Delhi से ओवर 5000 जो स्टार्टअप है उनको रिकॉग्नाइज़ किया है 2019 से 2021 के बीच में। वहीं बेंगलोर में देखिए अराउंड 4514 जो स्टार्टअप्स हैं उनको रिकॉग्नाइज़ किया गया है। ये इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट आई थी 21-22 के अकॉर्डिंग, तो उनके द्वारा ही ये जो डेटा है वो दिया गया है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, an initial allocation of how many rupees will be made from the prime minister's development initiative for north east PM DevINE scheme. तो सिंपली हम लोगों से यहाँ पूछा गया है कि जो पीएम डिवाइन स्कीम है ना, इसके लिए कितने करोड़ रुपए का प्रारंभिक आवंटन किया जाएगा। आंसर हो जाएगा फ्रेंड यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये का, वो पंद्रह सौ रुपये सॉरी पंद्रह सौ करोड़ रुपये का, ठीक है, पंद्रह सौ करोड़ रुपये का आवंटन जो है वो इसके लिए किया जाएगा। ये जो स्कीम है ये अलग-अलग क्षेत्र में, अलग-अलग सेक्टर में जो गैप है, जो यूथ और वुमेंस के बीच में जो गैप है ना, उनकी लिवलीहुड एक्टिविटीज़ को इनेबल करेगा। मतलब एक तरीके से इनको आगे बढ़ाने के लिए कि चाहे हम बात करें यूथ की, वुमेन की बात करते हैं, तो उनकी लिवलीहुड एक्टिविटीज़ यानी आजीविका उनकी आगे बढ़ सके, इसके लिए स्कीम है। और इसके लिए पंद्रह हज़ार पंद्रह सौ करोड़ रुपए का जो इनिशियल एलोकेशन है वो आवंटन किया जाएगा।
अगला है बजट के अकॉर्डिंग इस साल का जो बजट आया है कितना परसेंट ऑफ अमाउंट इंक्रीज़ किया गया है फॉर द कल्चर मिनिस्ट्री के लिए। तो बात करते हैं कितना इंक्रीज़ हुआ है, तो 11.9% जो अमाउंट है ये बढ़ाया गया है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग देखिए जो, अ, 1080 करोड़ रुपए हैं ये आवंटित किए गए हैं, जो कि टोटल अमाउंट का 35% है। तो पिछले प्रीवियस बजट के अगर हम कंपैरिजन की बात करते हैं तो इस साल 11.9% का जो अमाउंट है वो इंक्रीज़ किया गया है। इसके बाद देखिए यूनियन बजट 2022 में खेलो इंडिया प्रोग्राम के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है। आंसर इज़ 974 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है, जो कि लास्ट बजट से इंक्रीज़ की गई, क्योंकि लास्ट बजट में अराउंड 657 करोड़ रुपए दिए गए थे, लेकिन इस बार इसको 974 करोड़ रुपए किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following has installed and commission Param Pravega one of the most powerful super computers in the country. देखिए ये जो सुपर कंप्यूटर है ना, ये one of the most powerful super computer में से एक है और इसे स्थापित कहाँ पे किया गया है? Answer is I I S C Bangalore में इसे स्थापित और वहाँ पे इसे चालू किया गया है। इसकी बात करते हैं तो देखिए ये जो भारत, अ, आई I S C है ये भारत का सबसे बड़ा इंडियन एकेडमिक इंस्टीट्यूशन, अ, अ, में से एक है। इट हैज़ बीन इंस्टॉल, इसको नेशनल सुपर कंप्यूटर मिशन के तहत में इंस्टॉल किया गया है और इसको डिज़ाइन किया गया by the centre for development of advanced computing के द्वारा। अगला है कौन सी आईआईटी है जिसने global centre of excellence in affordable and clean energy को लॉन्च किया है। बात करते हैं किस आईआईटी के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है, तो आंसर हो जाएगा आईआईटी धारवाड़ के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। केंद्र क्या करना चाह रहा है, देखो कि केंद्र अफोर्डेबल और क्लीन एनर्जी में रिसर्च को बढ़ावा देना चाह रहे हैं। तो इसके लिए देखिए, अ, जो इंक्यूबेट टेक्नोलॉजीज़ हो गई, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, इन सभी को क्रिएट किया जाएगा और इससे जितने भी रूरल कम्युनिटी, कम्युनिटीज़ हैं उनके ऊपर पूरा टारगेट रखा जा रहा है, उनकी आजीविका के ऊपर पूरा टारगेट रखा जा रहा है, क्योंकि भाई उनको क्या चाहिए, सस्ती और एक तरीके से क्लीन एनर्जी प्रोवाइड की जा सके। इसके बाद विच मिनिस्ट्री जिन्होंने स्टार्ट किया है प्रसाद स्कीम, जिसका नाम है pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive. बात करते हैं कि कौन सी मिनिस्ट्री ने इसको, अ, जो है क्या किया है, स्टार्ट किया है, तो आंसर हो जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा इसे स्टार्ट किया गया है। अब देखो इसमें क्या हुआ है ना, इसको स्टार्ट तो पहले ही कर दिया गया था, 2014-15 के टाइम पे कर दिया गया था कि हम, अ, इंडिया में जो रिलीजियस टूरिज्म है, जैसी जगह है जो धर्म से रिलेटेड है, वहाँ टूरिज्म को बढ़ावा दिया जा सके। इसमें अभी हाल ही में एक डेस्टिनेशन ऐड की गई है जिसको बोला है पुनौरा धाम, तो इसलिए ये न्यूज़ में रही थी। तो पुनौरा धाम जो कि पुनौरा विलेज के पास ही में लोकेटेड है, ये गॉडेस सीता जी का बर्थ प्लेस है और इसी डेस्टिनेशन को इसमें ऐड किया गया।
इसके बाद है with which of the following has Suzuki Motor Corporation partnered to start Suzuki Innovation Centre at its campus. तो कौन सी आईआईटी है जिसने सुजुकी मोटर कॉरपोरेशन के साथ में भागीदारी करी है? आंसर हो जाएगा friend IIT Hyderabad is the correct answer. देखो इंस्टीट्यूशन ने तीन साल का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो इनके साथ साइन कर लिया है और it will also support ये स्किल डेवलपमेंट को भी सपोर्ट करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following fellowship has been launched by the central government under its waste to wealth mission. तो इस फेलोशिप का हमें नाम बताना है। आंसर is स्वच्छता सारथी। तो स्वच्छता सारथी फेलोशिप केंद्र सरकार ने शुरू करी है अपशिष्ट से धन मिशन के तहत। इसमें क्या होगा देखिए, ये जितने भी जो यंग इनोवेटर्स हैं उनको सशक्त बनाएगा, जितने भी वेस्ट मैनेजमेंट कम्युनिटी वर्क से जुड़े हुए हैं, कई सारे ऐसे कैंपेन भी शुरू किए जाते हैं तो जिनसे भी ये जुड़े हैं ताकि हम वेस्ट को रिड्यूस कर सकें, अपने प्लानट को ग्रीनर प्लानट बना सकें, है ना। तो उन्हीं सारे जो यंग इनोवेटर्स हैं उनको इसमें एम्पावर किया जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है which of the following park जो कि इंडिया का पहला ओ ई सी एम साइट बना है, यानी other effective area based conservation measure. तो भारत की पहली ओ ई एम साइट बनी है Aravalli biodiversity park. Important question रहेगा, ध्यान रखिएगा। देखो ये जो टाइटल है ना, ये आई you C N देता है, international union for conservation of nature. इस टारगेट, ये टारगेट, ये जो टैग है उन एरिया को दिया जाता है जो प्रोटेक्टेड नहीं है, लेकिन वहाँ पे रिच बायोडाइवर्सिटी है, वहाँ पे जैव विविधता बहुत अधिक है, लेकिन प्रोटेक्टेड एरियाज नहीं है, तो उनको ओ ई सी एम का टैग दिया जाता है। ये जो पार्क है अरावली बायोडाइवर्सिटी पार्क, ये 390 एकड़ में फैला हुआ है। अराउंड यहाँ पे 300 नेटिव प्लांट हैं और अराउंड 1 लाख यहाँ पे ट्रीज भी हैं, तो काफ़ी अच्छी बायोडाइवर्सिटी है। इसके बाद देखिए who has launched the intensified mission, जिसको नाम दिया गया है इंद्रधनुष, इन न्यू दिल्ली। तो देखो फ्रेंड, ये पूछा गया है कि नई दिल्ली में जो मिशन इंद्रधनुष है इसे 4.0 को किसने लॉन्च किया है? Answer is Mansukh Mandaviya. Mansukh Mandaviya ji के पास में कौन सी मिनिस्ट्री है? हेल्थ मिनिस्ट्री है। अब इसका मेन उद्देश्य क्या है? देखो इसका उद्देश्य है कि हमारे देश भर में जो बच्चे हैं, जो प्रेग्नेंट मदर्स हैं, उनको सेवरल डिसीज़ से बचाना है, उनको गंभीर बीमारियों से बचाना है। तो ये भारत में एक तरीके से फुल इम्यूनाइजेशन कवरेज को भी एक बढ़ावा देगा या उसके लिए भी एक विशेष अभियान है जिसको नाम दिया है इंद्रधनुष 4.0। अगला क्वेश्चन है हमारा, देखिए which IIT has launched the beta version of Swarajability? Answer is IIT Hyderabad. अब ये स्वराजबिलिटी क्या है? देखो स्वराजबिलिटी एक जॉब पोर्टल है जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा संचालित होता है। इसमें जो डिसेबिलिटीज़ पीपल है ना, वो अपनी स्किल के अकॉर्डिंग जॉब जो है वो यहाँ पे ढूंढ सकते हैं। तो इसी को, मतलब वो जॉब उनको मिल सके, जॉब ढूंढने में उनको आसानी हो सके, तो उसके लिए ही एक पोर्टल है जिसको नाम दिया है स्वराजबिलिटी।
अगला है researchers of which IIT has developed a cost effective and environmental friendly water desalination technique ताकि जो सी वाटर है उसको ड्रिंकेबल बनाया जा सके। तो सी वाटर को पीने योग्य पानी बनाने के लिए एक आप कह लीजिए एक तरीका, एक टेक्निक ऐसी जो है वो डेवलप करी है कौन सी आईआईटी ने? आईआईटी गांधीनगर यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। देखो इसमें कई सारी चीज़ें यूज़ करी जाएंगी, ग्रेफाइट क्रिस्टल यूज़ किया जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की मदद से इलेक्ट्रिक फील्ड का यूज़ किया जाएगा, पोटेशियम क्लोराइड आयंस का यूज़ किया जाएगा, जिससे क्या होगा जो फ्रेश वाटर है वो क्रिस्टल के थ्रू मूव करेगा और उसमें क्या होंगे सॉल्ट जितने भी आयंस हैं वो वहीं ब्लॉक हो जाएंगे और पानी साफ निकल जाएगा। तो इस मेथड से 99% जो सॉल्ट आयंस हैं या और इम्प्योरिटीज़ जो होती हैं उनको रिमूव किया जा सकता है और जितना भी सी वाटर है उसको पीने योग्य बनाया जा सकता है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है who has launched a hackathon जिसको नाम दिया है पावरथन 2022। ये लॉन्च किसके द्वारा किया गया है? आर के सिंह ने इसे लॉन्च किया है। ये क्या करेगा देखिए पावर डिस्ट्रीब्यूशन की में जो समस्याएं आती हैं उन समस्याओं को हल करने में और क्वालिटी को और रिलायबल पावर सप्लाई सुनिश्चित करने के लिए ये जो आ, क्या आप कह लीजिए जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने में मदद करेगा। इसको RAM revamped distribution sector scheme के तहत लॉन्च किया गया है। अगला है who has become Asia's richest person. भाई एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो आप ध्यान रखिएगा गौतम अडानी जी। ठीक है, अभी जो रिसेंट में लिस्ट आई है उसके अकॉर्डिंग गौतम अडानी जी ने मुकेश अंबानी को पीछे छोड़कर ये एशिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन बन गए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है the ministry of women and child development is implementing which of the following mission for rehabilitation rehabilitation of children in difficult circumstances including orphan and destitute children. देखिए ऐसे बच्चे जो डिफ़िकल्ट एनवायरनमेंट में हैं उनके पुनर्वास के लिए एक मिशन शुरू किया है मिनिस्ट्री ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट के द्वारा। इस मिशन का हमें नाम बताना है। तो देखिए याद यहाँ याद रखिएगा मिशन वात्सल्य इसका नाम रखा गया है। इसमें जो अनाथ बच्चे हैं या जिनके पास कोई सहारा नहीं है, जो कठिन परिस्थितियों में बच्चे हैं, उनके रिहेबिलिटेशन में उनको मदद करी जाएगी, उनको वित्तीय सहायता भी प्रोवाइड की जाएगी, उनको केयर दिया जाएगा, सपोर्ट दिया जाएगा, एजुकेशन प्रोवाइड करी जाएगी। तो उन बच्चों की मदद करने के लिए इसको शुरू किया गया। अगला है इनमें से किस मिनिस्ट्री ने ऑर्गेनाइज किया है दो दिन का global summit on reimagining museums in India.
ये जो समिट है ना, इसे मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने ऑर्गेनाइज किया है। ये जो ग्लोबल समिट है, ये जितने भी म्यूज़ियम्स हैं उनके क्षेत्र में, म्यूज़ियम्स के क्षेत्र में जितने भी एक्सपर्ट हो गए या जो प्रैक्टिशनर्स हैं उनको एक साथ लाया है ये समिट। इसमें 24 से भी ज़्यादा जो म्यूज़ियम प्रोफेशनल्स हैं और इसमें इससे रिलेटेड जो भी लोग हैं उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया है। अगला क्वेश्चन है, who has launched nation wide Aahat operation to curb human trafficking. जो आहट ऑपरेशन है देखिए, इसे इंडियन रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने शुरू किया है। इसका मेन उद्देश्य यही है कि जो लंबी डिस्टेंस पे ट्रेन चलती है ना, कई बहुत बार उसमें केसेस आते हैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग यानी मानव तस्करी, मानव को बेचा जाता है, उसी को रोकना, स्पेशली बच्चों को जो वुमेंस हैं ना उनको स्पेशली उनकी ट्रैफिकिंग होती है, तो उसी चीज़ के ऊपर फोकस किया जाएगा कि उनको वहाँ से रेस्क्यू किया जाएगा। तो इसके लिए आहट ऑपरेशन को शुरू किया गया। अगला है, कौन सी आईआईटी ने aqua map centre to solve India's water crisis, मतलब ये जो एक्वा मैप है ना इसे एस्टेब्लिश किया है, तो आईआईटी मद्रास ने इसे एस्टेब्लिश किया। ये क्या काम करेगा, इसका मेन उद्देश्य ही यही है देखिए, जो वाटर सिक्योरिटी है इंडिया में उसमें सुधार लेके आना और नए नए इनोवेशंस को आगे बढ़ाना, तो इसके लिए ही इस एक्वा मैप को स्टेबलाइज किया है आईआईटी मद्रास ने। अगला है, as per the food processing ministry Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana has been extended till which year. देखिए इस योजना को आगे बढ़ाया गया है, तो क्वेश्चन में पूछा है कि किस वर्ष तक के लिए आगे बढ़ाया है, तो इसे मार्च 2026 तक के लिए इसका टाइम बढ़ाया गया है। ध्यान रखेंगे इसके बारे में। अब इसके बारे में कुछ बात करते हैं तो देखिए इसका मेन पर्पस क्या है। इस योजना का उद्देश्य है जो फू-, फूड प्रोसेसिंग सेक्टर है ना उसमें डेवलपमेंट लेके आना, उसकी ओवरऑल ग्रोथ करना। 2017 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने संपदा जो स्कीम है इसको शुरू किया था और इस स्कीम को इसका नाम फिर दोबारा से चेंज किया गया था अगस्त 2017 में, और पहले इसका नाम क्या रखा गया था, scheme for agro marine processing and development of agro processing cluster. बाद में इसका नाम रखा गया प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, Atal tunnel has officially been certified by the UK based world book of record as the world longest highway tunnel about ten thousand feet. इसकी हमें लेंथ बतानी है, तो इसकी लेंथ है 9.02 किलोमीटर की। तो जो डायरेक्टर जनरल हैं बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के जनरल राजीव चौधरी, उन्होंने इस अवार्ड को रिसीव किया। ये जो अटल टनल है जो कि 9.02 किलोमीटर लंबी है, ये रोहतांग पास से होके जाती है और इसको मनाली लेह हाईवे पे कंस्ट्रक्ट किया गया।
अगला क्वेश्चन है, जीवा प्रोग्राम को किस ऑर्गेनाइजेशन ने शुरू किया? राइट आंसर is NABARD. अब ये है क्या, देखो इसका मेन उद्देश्य ये है कि जो इस टाइम एग्जिस्टिंग वाटर शेड है ना, उन वाटर शेड, मौजूदा वाटर शेड और जितने भी वाडी प्रोग्राम्स हैं उनके तहत नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करना, ये इसका मेन उद्देश्य है जीवा प्रोग्राम का। नेक्स्ट है, as per the TomTom 2021 traffic index कौन सा शहर बना है पाँचवें नंबर का सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर? तो ये बना है भारत का मुंबई शहर। अब देखो मुंबई पाँचवें नंबर पे है, लेकिन वहीं हम बात करें सबसे ज़्यादा कंजस्टेड सिटी कौन सी है, नंबर वन पे कौन सी सिटी है, तो टर्की की इस्तानबुल सिटी है। भारत की कुछ और भी सिटी हैं जो कि कुछ रैंकिंग में है, जैसे बेंगलोर टेंथ रैंकिंग पे है, वहीं दिल्ली इलेवन पे है, पुणे ट्वेंटी वन पे है। लेकिन आपको ध्यान रखना है क्योंकि मुंबई की रैंकिंग सबसे कम है, जो कि सबसे बेकार भी है क्योंकि बहुत भीड़ भाड़ वाली जगह है, इसके अकॉर्डिंग, रैंकिंग के अकॉर्डिंग, तो मुंबई की रैंकिंग आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, देखिए, which edition of India UK home affair dialogue was held in February in virtual mode. हाल ही में देखिए भारत और यूके जो होम अफेयर डायलॉग है ये हुआ है, इसका कौन सा संस्करण जारी किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड, इसका चौथा संस्करण हुआ है। अब देखिए इसमें भारत की तरफ से कौन थे, तो भारत की तरफ से थे union home secretary Ajay Kumar Bhalla और यूनाइटेड किंगडम के जो परमानेंट सेक्रेटरी हैं होम ऑफिस के मैथ्यू रायकोर्ट। ठीक है, तो बस ध्यान रखिएगा एडिशन कौन सा है, चौथा है। अगला है वन ओशन समिट की, जो हुई है अभी हाल ही में, इसे किसने एड्रेस किया है? तो इस समिट को नरेंद्र मोदी जी के द्वारा एड्रेस किया गया। अगला है किसके द्वारा 2022 में जितने भी मॉन्यूमेंट्स हैं उनको, उनके प्रोटेक्शन के लिए पहली बार ग्लोबल वेबिनार का आयोजन किया गया। इस वेबिनार का, वेबिनार का जो आयोजन है वो किसने किया है? नेशनल मॉन्यूमेंट्स अथॉरिटी ने किया है। इसका मेन उद्देश्य ही यही है देखिए कि जो हमारे नेचुरल नेशनल हेरिटेज हो गई या जो मॉन्यूमेंट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करना, उनको संरक्षित करना। अगला है with which e commerce platform I I M Sambalpur of Orissa ने कौन सी ई प्लेटफॉर्म के साथ में एम ओ यू साइन किया है to help weavers and artisans, ताकि वो अपने प्रोडक्ट को बेच सकें। तो इसके लिए फ्लिपकार्ट के साथ यहाँ पे आई I am Sambalpur ने इस एम ओ यू को साइन किया। तो अब इससे क्या होगा, देखो जितने भी बुनकर हैं या जो आर्टिशंस हो गए वो अपने प्रोडक्ट यहाँ ऑनलाइन सेल कर सकते हैं इस प्लेटफॉर्म पे। तो क्या होगा फिर उससे उनका जो भी काम होगा, जो भी वो उनका बिजनेस छोटा मोटा है उसको डेवलपमेंट मिल सकेगी, आगे बढ़ सकेंगे। फ्लिपकार्ट का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में और इसके जो सीईओ हैं उनका नाम है कल्याण कृष्ण मूर्ति।
नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, doctor E Poonguzali a women scientist at which of the following IITs. तो ये कौन से आईआईटी के साइंटिस्ट हैं? हाल ही में देखिए इनको हरित पद्धति विकसित करने के लिए पेटेंट प्रदान किया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आंसर यहाँ पे देखिए करेक्ट हो जाएगा आईआईटी मद्रास। तो ये आईआईटी मद्रास की साइंटिस्ट हैं और इन्होंने जो बेंजोबीथायोफीन है जो कि एक मेडिसिनली मतलब एक औषधीय रूप से एक यौगिक है, इसके उत्पादन के लिए उनको ये जो पेटेंट है वो प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, who among the following ministers has visited Philippines to review the development in bilateral relations. तो आंसर हो जाएगा डॉक्टर एस जयशंकर, जो कि फिलीपींस में गए थे और इनकी ये जो फिलीपींस में पहली यात्रा थी एज ए एक्सटर्नल मिनिस्टर के तौर पर। इसके बाद देखिए इसरो ने लॉन्च किया है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, जो कि मतलब किस व्हीकल से जो है इन सैटेलाइट्स को लॉन्च किया गया है। तो ये व्हीकल तीन सैटेलाइट को लेके गया है, इसका नाम है P S L B C fifty two. याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इन तीनों सैटेलाइट को आंध्र प्रदेश के सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया है। इसमें देखिए एक तो आपका अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट ज़ीरो फोर ये गई थी, उसके अलावा जो और है एक है इंस्पायर सेट वन, इसको भेजा गया था, और इसके अलावा इंस टू टी डी ये जो सैटेलाइट है इसको भी स्पेस में भेजा गया। तो तीन सैटेलाइट को लेके ये जो व्हीकल है वो गया। अगला है पंचतंत्र पर पहला रंगीन स्मारिका सिक्का किसने लॉन्च किया है? तो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण जी ने इस कॉइन को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, which of the following has become a hundred percent plastic waste neutral company in India? Answer is Dabur. तो जो डाबर कंपनी है भारत में hundred percent plastic waste neutral company बन गई है और मतलब ये जो भी प्लास्टिक वेस्ट होता है उसको रिसाइकल करती हैं, तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव तरीका है। अगला है union minister of tribal sanctions how many rupees for the festival of Medaram Jathara. तो देखिए हाल ही में जो ट्राइबल मिनिस्ट्री है उनके द्वारा कितने करोड़ रुपए सेंक्शन करे गए हैं इस फेस्टिवल के लिए? तो आंसर हो जाएगा 2.26 करोड़ रुपए। ये जो त्यौहार है मेदाराम जतारा, ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेला है कुंभ मेले के बाद। सबसे बड़ा तो कुंभ मेला है, उसके बाद सेकंड लार्जेस्ट जो है वो है मेदाराम जतारा। तो तेलंगाना में एक कम्युनिटी है कोया ट्राइब, तो कोया ट्राइब के द्वारा चार दिनों तक इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है। अगला है India will achieve zero diesel use in agriculture and replace fossil fuel with renewable energy by which year. तो इसके लिए इंडिया ने 2024 का टारगेट रखा है और इसकी घोषणा जो यूनियन पावर मिनिस्टर हैं आर के सिंह उनके द्वारा दी गई कि जो भारत है वो कृषि में जीरो डीजल का यूज़ करेगा और जितने भी फॉसिल फ्यूल हैं उनको रिन्यूएबल एनर्जी से बदल देगा 2024 तक।
अगला है which of the following will set up a world class wrestling academy at the Kishanganj Delhi. Right answer हो जाएगा फ्रेंड मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज। तो इनके द्वारा ये जो वर्ल्ड क्लास रेसलिंग अकेडमी है दिल्ली में, इसको सेटअप किया जाएगा। अब इसमें देखिए क्या होगा, ये भारत में ऐसी अकेडमी होगी जो कि पूरी तरीके से फैसिलिटी बेस्ड रहेगी। तो जितने भी नए रेसलर्स हैं वो वर्ल्ड चैम्पियन बनने का उनको एक अवसर प्रदान किया जाएगा। अगला है who among the following from India representative in third India Maldives defence corporation dialogue 2022। तो फ्रेंड ये जो तीसरे नंबर की डायलॉग हुआ है भारत और मालदीव के बीच में, ये बताना है कि इसमें भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है। Answer is doctor Ajay Kumar. ये जो डायलॉग हुआ है ये मालदीव में हुआ और इसमें जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं डॉक्टर अजय कुमार, उन्होंने इसमें इंडिया को रिप्रेजेंट किया है और इसमें डिस्कस किया गया है जो ट्रांसनेशनल क्राइम होते हैं और दोनों देशों की सिक्योरिटी को कैसे बूस्टअप किया जा सके, इसके ऊपर इस पर फोकस किया गया या डिस्कशन किया गया है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा प्लैनेट है या ड्वार्फ प्लैनेट है जिस अभी हाल ही में साइंटिस्ट ने वहाँ के एटमॉस्फेरिक प्रेशर को एक एक्यूरेट वैल्यू जो है इसको मीज़र कर ली है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा प्लूटो। और प्लूटो क्या है तो ध्यान रखिएगा प्लूटो जो है एक ड्वार्फ प्लैनेट है। इसका जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है ना ये अर्थ से 80,000 जो है गुना कम है। तो इसके बारे में जो है अभी हाल ही में साइंटिस्ट के द्वारा बताया गया। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, which of the following national policy has been launched by the central government recently? हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने नेशनल हाइड्रोजन पॉलिसी को शुरू किया है। इसका मेन उद्देश्य यही है देखिए कि जो ग्रीन हाइड्रोजन है इसके उत्पादन को बढ़ावा देना। अगला है वेस्ट टू वेल्थ जो क्रिएशन प्रोग्राम है इसे किसने, कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया? इस प्रोग्राम को लॉन्च किया है सिडबी के द्वारा। सिडबी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है तो याद रखेंगे सिडबी, सिडबी का हेडक्वार्टर लखनऊ में है और 1990 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका मेन क्या पर्पस है, क्यों शुरू किया गया, तो इस प्रोग्राम के तहत क्या होगा देखिए, जो पश्चिम बंगाल में सुंदरवन है वहाँ पे जो महिलाएं हैं वो फ़िश से, फ़िश के जो स्केल है उससे जो ऑर्नामेंट, जो आभूषण बनाती हैं, जो भी शोपीस है उनको बनाएंगी। तो इससे क्या होगा ना, उनको उन वेस्ट यानी जो चीज़ें वेस्ट हो जाती हैं उससे वेल्थ, से धन कमाया जाएगा। तो इसी को ही आगे बढ़ाने के लिए इसको शुरू किया। क्विट टोबैको एप्लीकेशन ये डब्ल्यू एच ओ ने शुरू करी है और इस एप्लीकेशन के माध्यम से क्या होगा देखिए, जो लोग स्मोक करते हैं या कोई और नए प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं तो कैसे उसको छोड़ सकते हैं, उसको छोड़ने में मदद करेगी ये एप्लीकेशन। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन 1948 में शुरू हुआ, हेडक्वार्टर इसका है जेनेवा में।
अगला है which of the following place a joint security exercise of the Indian Indian defence force was held. तो इनमें से किस संस्थान पर बताना है, किस स्थान पर भारतीय रक्षा बलों का संयुक्त सुरक्षा अभ्यास आयोजित किया गया था? Right answer is Port Blair airfield, जो कि है अंडमान निकोबार में। अब ये जो एक्सरसाइज हुई है इसका मेन उद्देश्य ये है कि कई बार ऐसा होता है कि आतंकवादी हमले हो जाते हैं, हाईजैक की सिचुएशन हो जाती है और होस्टेज क्राइसिस हो जाता है। ऐसी स्थितियों में हम पहले से तैयार रहें कि अगर कभी ऐसी स्थिति हो गई तो हमारे पास ये सिचुएशन हो अगर है तो हम उसके लिए पहले से ही प्रिपेयर होने चाहिए। इसी की तैयारी का एक परीक्षण यहाँ पे किया गया इसके तहत। अगला है कौन से इंस्टीट्यूशन है जिसने ऑर्गेनाइज किया है डार्कथन 2022? आंसर हो जाएगा नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने इसको ऑर्गेनाइज किया है। इसका उद्देश्य यह है कि डार्कनेट के थ्रू जो भी ड्रग ट्रैफिकिंग है उसको काउंटर करना, उसका मुकाबला करना, उसका समाधान खोजना। इसके बाद है इंडिया ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है naval variant of advanced supersonic BrahMos cruise missile from which of the following missile destroyer of the Indian navy. भाई इस मिसाइल का नेवल वेरिएंट का भी परीक्षण किया गया है। I N S Visakhapatnam से इसको जो है वो परीक्षण किया गया, जो कि ये हाल ही में भारत की नौसेना में शामिल हुआ है I N S Visakhapatnam. BrahMos जो मिसाइल है ना, ये मेन वेपन सिस्टम है हमारी इंडियन नेवी वॉरशिप्स का। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी सिटी में union shipping minister Sarbananda Sonowal ji ने इंडिया की पहली वाटर टैक्सी सर्विस को फ्लैग ऑफ किया, हरी झंडी दिखाई है? तो इसको आ, कौन सा शहर हो जाएगा? मुंबई। ये जो वाटर टैक्सी है ये कनेक्ट करेगी ट्विन सिटी को, यानी मुंबई से नवी मुंबई को कनेक्ट करेगी। अगला क्वेश्चन है हमारा, देखिए इनमें आ, कौन से शहर आ, कौन सा शहर होगा भारत का जो कि 2023 में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सेशन की मेज़बानी करेगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो राइट आंसर हो जाएगा मुंबई। तो मुंबई के द्वारा इसकी मेज़बानी की जाएगी। अगला है कि भारत में कितने जिलों को हर घर जल हर जल जीवन मिशन के तहत हर घर में नल का पानी मिला है? तो टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट हैं? टोटल हैं सौ डिस्ट्रिक्ट, जहाँ पे ये मिशन एक तरीके से हंड्रेड परसेंट अकम्प्लिश हो गया। अगर बात करें हंड्रेडवा नंबर का डिस्ट्रिक्ट कौन सा है तो वो है हिमाचल प्रदेश का चंबा डिस्ट्रिक्ट, जो कि सौवें नंबर का जिला बना। तो इसका नाम भी अलग से पूछ सकते हैं। इसके बाद है इनमें से कौन सा इंस्टीट्यूट है जिसने एक drone based crop health forecasting solution को डेवलप किया है? आंसर हो जाएगा आईआईटी नया रायपुर। अब इस ड्रोन से क्या होगा, देखो कि फसलों में जो इंसेक्ट यानी कीड़े बीमारियां लग जाती हैं उनका पता लगाने, साथ ही साथ में उसका एक्यूरेट सॉल्यूशन सुझाने के लिए इसका यूज़ किया जाएगा।
इसके बाद किसने स्मार्ट कार्ड आर्म लाइसेंस और सशस्त्र एप्लीकेशन को लॉन्च किया? Right answer is Amit Shah. तो अमित शाह के द्वारा ही इसे लॉन्च किया गया है। इसके बाद देखिए who has launched Paramarsh 2022, जो कि एक मेगा कैरियर काउंसलिंग वर्कशॉप है, इसको शुरू किया है अर्जुन राम मेघवाल ने। अब इसमें देखो जो स्टूडेंट्स हैं ना, उनको यहाँ पर एक काउंसलिंग दी जाएगी, उनको उनके करियर से रिलेटेड परामर्श दिया जाएगा। तो इसे राजस्थान का जो बीकानेर डिस्ट्रिक्ट रीजन है वहाँ पे इस वर्कशॉप का आयोजन किया गया। इसके बाद है what is the rank of India in the world for LEED certified green buildings in 2021। Bharat में इसकी, भारत में जो है वो इस, इस कैटेगरी में क्या रैंक रही है भारत की, तो भारत इसमें तीसरे नंबर पे रहा है। पहले नंबर पे चाइना है, सेकंड नंबर पे कनाडा है। यूएस इस लिस्ट में इंक्लूड ही नहीं है, इसके बारे में ध्यान रखिएगा। लीड यानी leadership in energy and environmental design. It is most widely used green building rating system in the world. अगला है मेरी पॉलिसी मेरा हाथ, ये कौन सी मिनिस्ट्री ने शुरू किया है? Right answer is ministry of agriculture and farmer welfare के द्वारा इसे शुरू किया गया। इसका मेन उद्देश्य ये है कि जो फार्मर्स हैं उनको पॉलिसीज़ के बारे में बताना, जो भी गवर्नमेंट देखिए कोई नीति शुरू करती है अपनी या कोई योजना भी शुरू करती है तो इसके बारे में जो फार्मर्स हैं उनको अवगत कराना, उनको अवेयर करना। अगला है कौन सी आईआईटी है जिसने किसान मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो फ्रेंड बात करते हैं कि कौन सी आईआईटी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, तो राइट आंसर इज आईआईटी रुड़की ने इसे लॉन्च किया है। इसमें देखिए किसानों को मौसम की संबंधी जानकारी दी जाएगी इंग्लिश हिंदी दोनों में, और जिस ब्लॉक में वो रहते हैं उसी ब्लॉक के, उसी ब्लॉक की वो मौसम संबंधी जानकारी इसमें देख सकते हैं। अगला है prime minister Modi ji inaugurate 550 ton capacity of Gobardhan plant. इस प्लांट का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो इंदौर मध्य प्रदेश में इसका उद्घाटन किया गया है। ये जो प्लांट है इसको कंसीडर किया जा रहा है कि ये बिगेस्ट बायो सीएनजी प्लांट है पूरे एशिया का, और ये वेस्ट टू वेल्थ इनोवेशन के कॉन्सेप्ट पर आधारित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है देखिए, which organisation has Kerala startup mission partner to grant local startups connectivity to the global startup community. तो जो केरल स्टार्टअप मिशन है इसके साथ गूगल ने जो है ये पार्टनरशिप करी है ताकि वहाँ का जो लोकल स्टार्टअप्स हैं उनको आगे बढ़ाया जा सके और उनको उनके जो भी स्टार्टअप्स में हैं उनको मेंटरशिप भी प्रोवाइड की जाएगी, साथ ही साथ में उनको ट्रेनिंग भी दी जाएगी यहाँ पर।
नेक्स्ट है 48 नंबर का जो खजुराहो डांस फेस्टिवल है, इसको इनॉग्रेट किसने किया है? फ्रेंड बात करते हैं इसको किसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है। राइट आंसर हो जाएगा मंगू भाई पटेल के द्वारा इस फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज इनॉग्रेट किया गया। इसके बाद देखिए the signature tune for Vande Bharatam was released during an event Ekam Bharatam. ये जो ट्यून है इसको कंपोज किसने किया है? इसको कैलाश खेर और सॉरी रिकी केज और विक्रम घोष ने मिलकर इसको कंपोज किया है। तो आंसर हो जाएगा बोथ बी एंड सी। इसको एकम भारतम जो एक इवेंट हुआ था जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा होस्ट किया गया था, उसी दौरान इस ट्यून को लॉन्च किया गया। अगला है कौन सी इंस्टीट्यूट है जिसने जिंदल स्टेनलेस के साथ में एक एमओयू साइन किया to perform R and D projects. तो इसके लिए आईआईटी धनबाद ने जिंदल स्टेनलेस के साथ में ये जो कोलैबोरेशन या कह लीजिए एमओयू है ये साइन किया। नेक्स्ट है दिशा मीटिंग यानी district development coordination and monitoring committee की मीटिंग की अध्यक्षता किसने करी है? डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है who inaugurated the Kisan drone Yatra, जो कि एक इनिशिएटिव है और साथ ही साथ में हंड्रेड किसान ड्रोन्स को भी हरी झंडी दिखाई गई और ये काम किसके द्वारा किया गया? नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। ये जो ड्रोन्स है ना, इनको अलग अलग विलेजेस में, यानी हंड्रेड विलेजेस में सेटअप किया जाएगा। इसका यूज़ किया जाएगा ट्रांसपोर्ट there produce, यानी किसानों ने जो अपनी फसल पैदावार करी है, जैसे फ्रूट्स हो गए, वेजिटेबल्स हैं या फ्लावर्स हैं, उनको मार्केट तक कम टाइम में और पहुंचाया जा सके, उससे क्या होगा, उनकी इनकम भी बूस्टअप होगी। अगला है किसके द्वारा इंडिया की पहली night navigation mobile application for ferry service शुरू करी गई है ब्रह्मपुत्र रिवर पर? इसको शुरू किया है असम के चीफ मिनिस्टर हिमंता विश्व शर्मा ने। नेक्स्ट है फ्रेंड ट्वेंटी फोर्थ जो मीटिंग है financial stability and development council की, इसका आयोजन कौन से शहर में किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है फ्रेंड्स मुंबई में। अगला क्वेश्चन है इनमें से कौन सा इंस्टीट्यूट है जिसने एमओयू साइन किया है भारतीय आदिम जनजाति सेवा संगठन के साथ? तो नेशनल ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट ने ये जो एमओयू है ये साइन किया है। इसके तहत देखिए एक लाइब्रेरी को, एक डिजिटल लाइब्रेरी बनाई जाएगी और इस डिजिटल लाइब्रेरी के लिए 150 लाख रुपए का जो अमाउंट है उसको सेंक्शन भी किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के द्वारा। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, देखिए कौन सी आईआईटी के साइंटिस्ट हैं जिन्होंने पहली बार इंडिया में सक्सेसफुली डिमॉन्स्ट्रेट किया है क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन को। ये काम किसके द्वारा किया गया है? आईआईटी दिल्ली के द्वारा किया गया है। तो आईआईटी दिल्ली और जो डीआरडीओ के साइंटिस्ट हैं उन्होंने मिलकर पहली बार इस क्वांटम के डिस्ट्रीब्यूशन का प्रदर्शन किया।
अगला है Indian Navy has received the twelfth anti submarine warfare aircraft P eight I from which of the following company. ये जो स्पेसक्राफ्ट है भारत को प्राप्त हुआ है बोइंग कंपनी से, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा कौन सी कंपनी है, बोइंग। 2016 में देखिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया था, इसके तहत चार जो एडिशनल एयरक्राफ्ट हैं ये उनमें से चौथा है। नेक्स्ट है government of India celebrated which anniversary of PM Kisan scheme. हाल ही में देखिए इसकी तीसरी एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी गई है। बात करते हैं इसको शुरू कब किया गया था, 24 फरवरी 2019 को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में इसे लॉन्च किया गया था। इसका मेन उद्देश्य ये था to provide income support to all land holding farmers families irrespective of their land size. मतलब उनका जितना भी लैंड साइज है ना उसके अकॉर्डिंग उनको इनकम सपोर्ट प्रोवाइड करना, ये इस स्कीम का मेन उद्देश्य है। अगला है who presented Rajasthan budget 2022-23 with first separate agriculture budget. पहली बार देखिए राजस्थान के बजट में कृषि बजट को अलग रखा गया है और इसे प्रस्तुत किया है राजस्थान के चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए who inaugurated a conference on Indian temple architecture जिसका नाम है देवायतन। तो इसके ऊपर एक सम्मेलन हुआ है, बताना है फ्रेंड कि सम्मेलन को का उद्घाटन किसने किया है, तो जी किशन रेड्डी ने इसका उद्घाटन किया। अगला क्वेश्चन है इंडिया ने कौन सी रैंक सिक्योर करी है इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2022 में। भारत की जो इसमें इस बार रैंक रही है 43 नंबर की रही है। पहले नंबर पे है यूनाइटेड स्टेट्स, सेकंड पे है यूनाइटेड किंगडम और तीसरे पे है जर्मनी। इस इंडेक्स को रिलीज़ किसके द्वारा किया गया है, global innovation policy centre of the US chamber of commerce. तो इन्होंने इस इंडेक्स को रिलीज़ किया। इसके बाद कौन सा आईआईटी है जिसने लॉन्च किया है वर्ल्ड का smallest wearable air purifier? Answer हो जाएगा आईआईटी दिल्ली। तो आईआईटी दिल्ली ने इसे लॉन्च किया है। ये वियरेबल है, यानी जो हम जैसे मास्क यूज़ करते हैं एन नाइन्टी फाइव हो जाएगा। तो इसके तहत इसमें ना एक फिल्ट्रेशन है, ये क्या करेगा कि बाहर का जो एयर पोल्यूशन हो गया, बैक्टीरिया हो गया, वायरल इन्फेक्शन है, तो उससे हमें बचाएगा, उसको ये रोकता है। अगला क्वेश्चन है कौन से आईआईटी के साइंटिस्ट ने डेवलप किया है एक nano particle based biodegradable carbonite metabolite. इसे डेवलप किया है आईआईटी कानपुर के साइंटिस्ट ने। नेक्स्ट है कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी कैंपेन।
Right answer is ministry of education. अब देखिए इसका मेन उद्देश्य ये है कि मल्टीलिंगुअलिज्म को प्रमोट करना, साथ ही में कल्चरल डाइवर्सिटी यानी जो हमारी सांस्कृतिक विविधता है इसे बढ़ावा देना। अगला क्वेश्चन है 25 फरवरी के दिन प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने किसकी 400 बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेशन का शुभारंभ किया है? आंसर हो जाएगा देखिए लाचित बोरफुहान, जो कि अहोम साम्राज्य के एक महान सेनापति थे और इनकी जो भी चार सौवीं जयंती समारोह इसका शुभारंभ किसने किया? प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने किया। तो फ्रेंड ये थे हमारी सारी National न्यूज़। चलिए अब हम Banking News को कवर करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, which company launch an intelligent messenger जिसका नाम दिया गया है पॉप, इसको किस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो इसे पेटीएम मनी ने लॉन्च किया है। इसमें क्या होगा देखिए, इसमें जैसे आपका कोई भी अपडेट होता है ना वो पॉपअप करके आएगा, यानी आपको स्क्रीन पे इंस्टेंट जो है वो मैसेज मिल जाएगा कि आपने अगर स्टॉक मार्केट में कोई आ, कोई चीज़ अपने मतलब आ, किसी इन्वेस्ट किया है या किसी चीज़ की जानकारी है तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको पॉपअप करके यानी एकदम से मैसेज में मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन है, which of the following bank and Patanjali Ayurved limited have launched co branded credit card in partnership with the National Payment Corporation of India? Right answer हो जाएगा पीएनबी। तो देखिए पीएनबी और पतंजलि आयुर्वेद ने मिलकर एक को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड शुरू किया है एनपीसीआई के साथ में। अब इस को ब्रांडेड कार्ड में आपको दो तरीके के वेरिएंट अवेलेबल है, एक प्लैटिनम वाला है, एक पीएनबी रुपे सिलेक्ट है। तो दोनों में अलग-अलग जो है ऑफर्स प्रोवाइड करे जाएंगे। नेक्स्ट है, कौन से बैंक ने सूर्य शक्ति सेल को लॉन्च किया? राइट आंसर हो जाएगा एसबीआई। तो फ्रेंड एसबीआई के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। अब इसके तहत देखिए क्या होगा, जो सोलर प्रोजेक्ट्स होते हैं उनकी जो लोन एप्लीकेशन होते हैं उनको प्रोसेस किया जाएगा इसके तहत। नेक्स्ट है देखिए क्वेश्चन हमारे पास, which insurance company sign an agreement with Cars 24 financial service private limited to provide motor insurance services to used car buyers. कि अगर आप कार खरीदते हैं तो उसका इंश्योरेंस भी देखिए ज़रूरी है, उसी के लिए किस कंपनी ने एक एग्रीमेंट किया है कार्स 24 के साथ मिलकर? राइट आंसर हो जाएगा कोटक महिंद्रा जनरल इंश्योरेंस। अगला क्वेश्चन है, कौन सा बैंक है जिसको चूज़ किया गया for D X two thousand twenty one digital transformation award के लिए? राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटका बैंक। नेक्स्ट है, whose has partnered with ICICI Lombard to offer insurance solutions against cyber crime and financial fraud to its customer. यानी कस्टमर को जितने साइबर अपराध हैं या कोई धोखाधड़ी है इसके खिलाफ बीमा समाधान प्रदान करने के लिए आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने हाल ही में देखिए एयरटेल पेमेंट बैंक के साथ में भागीदारी करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने 14 से 18 फरवरी तक फाइनेंशियल लिटरेसी वीक सप्ताह के रूप में मनाया है? तो देखिए आंसर हो जाएगा आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसकी थीम भी है, इसकी थीम है देखिए गो डिजिटल गो सिक्योर, तो इतना ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन से। अगला क्वेश्चन है कौन से बैंक ने पार्टनरशिप करी है एनएसई अकेडमी के साथ में मिलके to launch five online courses to promote financial literacy courses. भाई इसके लिए अगर हम बात करें कौन सा बैंक है जिसने एनएसई अकेडमी के साथ में पार्टनरशिप करी है, तो आंसर हो जाएगा राइट आंसर is SBI. तो एसबीआई ने एनएसई अकेडमी के साथ पार्टनरशिप करी है। इसका मेन उद्देश्य ये है देखिए कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको बैंकिंग या जितने भी बैंकिंग से रिलेटेड एस्पेक्ट होते हैं उनके डीपर अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड करना। इसके बाद देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो ई रूपी के तहत वाउचर्स है उसको टेन दस हज़ार से बढ़ाकर उसकी जो सीमा है वो कितनी कर दी है, एक लाख कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following has tie up with insurance aggregator policy bazaar dot com for distribution of its product. अपने प्रोडक्ट के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए एल आई सी यानी लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ने पॉलिसी बाजार डॉट कॉम के साथ में uh, ये जो इंश्योरेंस एग्री या टाई अप है ये किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of the programme जो कि लॉन्च किया है बाय यस बैंक ने to co develop digital financial solution for the agriculture sector. कृषि के क्षेत्र में डिजिटल वित्तीय समाधान विकसित करने के लिए एक कार्यक्रम शुरू किया गया जिसका नाम रखा गया है यस बैंक एग्री इन्फिनिटी। इसका मेन उद्देश्य ये देखिए जो फूड और एग्रीकल्चर सेक्टर से जो भी एंटरप्रेन्योर्स जो ऐसे कंपनीज जुड़ी हैं उनको मेंटरशिप प्रोवाइड करना। यस बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई में। अगला है कौन से बैंक ने एक्वायर किया है Union Bank of India's 21% stake in India's first life insurance company. तो बैंक का नाम क्या हो जाएगा, बीओबी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following has partnered with Paytm payment service limited as a payments partner for tips in India. तो इसके लिए ट्विटर के साथ में जो है टिप्स के लिए जो है पेमेंट जो पेटीएम पेमेंट बैंक है उसने ट्विटर के साथ भागीदारी करी है। अब ट्रिप्स टिप्स से क्या होगा, देखो इसके माध्यम से जो भी क्रिएटर्स हैं जो वो अपने मतलब जो यूज़र्स हैं वो अपने फेवरेट क्रिएटर या जो स्मॉल बिजनेस ऑनर है उनको सपोर्ट कर सकते हैं पेटीएम पेमेंट इंस्ट्रूमेंट किसी भी इसको यूज़ करके, जैसे Paytm UPI, Paytm wallet use करके, तो वो उनको सपोर्ट कर सकते हैं। इसके बाद है कौन सी कंपनी ने फॉक्सकॉन के साथ में पार्टनरशिप करी है to make semiconductors in India. Answer हो जाएगा वेदांता। तो भारत में सेमीकंडक्टर्स बनाने के लिए वेदांता कंपनी ने फॉक्सकॉन के साथ में भागीदारी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन से बैंक ने यूनानो टेक्नोलॉजी के साथ में पार्टनरशिप करी to for the digital freight finance to fund transport contractor. तो बैंक का नाम है Karur Vysya bank. Next question है which bank which has become the world first bank to set up shop in metaverse. Answer हो जाएगा जेपा JP Morgan bank. Next question है which payment bank has become an officially acquiring partner for the government's e rupee vouchers initiative. Paytm payment bank सरकार की जो ई रूपी वाउचर्स हैं उस पहल के लिए एक ऑफिशियली एक्वायरिंग पार्टनर जो है ये बन गया है।
बैंक ने पार्टनरशिप करी with Paytm parent 197 communication limited के साथ में to leverage the latest merchant base. अगला क्वेश्चन है which of the following bank MSME RuPay credit card जो कि लॉन्च किया है नारायण राणे, जिनके पास माइक्रो एमएसएमई मिनिस्ट्री है, इनके द्वारा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के एमएसएमई रुपे क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया गया। तो फ्रेंड यहाँ पे हमारी सारी National न्यूज़ और सभी Banking News फिनिश होती हैं। तो ये Monthly Current Affairs का सेकेंड पार्ट भी हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे स्टेट न्यूज़ के साथ में, और इसके बाद हमारी जो मिसलेनियस न्यूज़ है वो भी हम कवर करेंगे, जिससे आपका करंट का जो Monthly Current Affairs का टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। Thank you so much for watching this video.